नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सभी का Competition Community पर स्वागत करता हूं। गाइस, ये मेंस का जो सीरीज चल रहा है, मेंस जो आपको मैं मैथ्स की बात कर रहा हूं, उसमें मैं दूसरा लेक्चर है। इससे पहले आपको एक और वीडियो मिल चुका होगा परसेंटेज पर गाइस, अगर जो आप में से ऐसे एस्पायरेंट जो नहीं देखे हैं, जाइए पहले परसेंटेज का वो क्वेश्चन टॉप है ना, टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन कराए हैं, देखिए क्या है, किस लेवल के सवाल कराए हैं। उसके बाद आप प्रॉफिट लॉस आज पढ़ रहा है, ये एक से एक सवाल देखेंगे जो इस तरह सवाल जो मेंस में आपके अप्रोच कर सकते हैं, क्योंकि मेंस के सवाल को आपको सिंपल वे में नहीं करना, मतलब सिंपल क्वेश्चन नहीं करना आपको, आपको उस लेवल तक जाना पड़ेगा जिस लेवल तक आपसे उम्मीद करते हैं। और जब क्वेश्चन वहाँ डिफिकल्ट आता है तो वहाँ पे ये नहीं बोल सकते कि सर ये क्वेश्चन तो हम पढ़े नहीं थे, क्योंकि प्रीलिम्स को देख करके मेंस का ज़्यादा ना लगाएं, क्योंकि उससे आप करीबन दो से ढाई गुने लेवल आपको देखने को मिलेगी ही मिलेगी, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो प्रिपरेशन करने के दौरान अभी आपको जो क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी चाहिए उस लेवल के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करनी चाहिए। खुद को खुशी देने के लिए ऐसा नहीं कि बहुत आसान आसान क्वेश्चन है बना लें और चले जाएं, ऐसा नहीं होनी चाहिए, थोड़ा प्रैक्टिस करिए। उसी कड़ी में आइए हम सवाल कुछ लेकर के, बहुत खूबसूरत सवाल लेकर के आए हैं एसआई मेंस के लिए, ठीक है। चलिए हेडिंग डाल लीजिए बादरों, प्रॉफिट Loss and Discount, लाभ हानि एवं बट्टा। टॉपिक को हिंदी में लिखिएगा, लाभ हानि एवं बट्टा। चलो एक और छोटी सी बात समझ लीजिएगा, जो भी बच्चा एसआई मेंस की तैयारी करना चाह रहा है ऑफलाइन में, ऑनलाइन तो कर रहा है, ऑफलाइन में कोई बच्चा अगर इंटरेस्टेड होगा तो Competition Community के इन चारों ब्रांच में देख लीजिएगा, बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव में तेरह मार्च, तेरह मार्च से जो है सो हम एसआई का बैच ला रहे हैं। कितने? तेरह मार्च से, है ना। तो तेरह मार्च से आपको जो है सो टाइमिंग वगैरह आप देख लेना, तेरह मार्च से ऑफलाइन आ रहा है। अगर आपको पता है कि इससे ADO की वैकेंसी आने वाली है अभी, ADO है ना, तो ADO का भी बैच यहाँ पे तेरह मार्च से ला रहा है, ध्यान रखिए बात का, ठीक है। तो जो भी बच्चे ऑफलाइन में इंटरेस्टेड हैं, इन चारों आपके नियरेस्ट जो भी ब्रांच है वहाँ पे जा करके अपनी ऑफलाइन क्लास भी कर सकते हैं, क्योंकि पहले Competition Community ऑनलाइन हुआ करता था, अब ऑफलाइन जो है सो आ चुकी है। और आपको जो भी कोर्सेस है CGPSC से लेकर के ADO लेकर के एसआई मेंस को लेकर के, जो भी व्यापम को लेकर के सारी कोर्सेज अटेंड कर सकते हैं ऑफलाइन में। चलिए अब सीधे सवालों की ओर रुख करते बाद, उससे पहले बता दूं आपको, है ना। चलिए सवाल के लिए ना, सवाल अब तो पहला सवाल बड़ा खूबसूरत है। इस सवाल आपको देख करके एहसास होगा सर मेंस में इस तरह के सवालें बन सकती है जहां पे हम चाहेंगे, है ना, कि इसको शॉर्ट वे में कैसे करें। सवाल पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा सर शुरुआत कहां से करूं। साफ साफ बोला कि सेलिंग प्राइस, विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस का जो मूल्य को तीन गुना कर दिया गया है, और अगर लागत मूल्य का मतलब कॉस्ट प्राइस को दो गुना कर दिया जाए तो उसको लाभ कितना हो रहा है, पैंसठ परसेंट का। तो बोला सर मौजूदा जो है सो अभी प्रेजेंट में जो है सो क्या है, मतलब रही है, लाभ क्या रहा है। सीधी बड़ा खूबसूरत सवाल है, समझ नहीं आएगा सर शुरुआत कहाँ से करो। बात समझे कि जो भी कॉस्ट प्राइस था, जो भी सेलिंग प्राइस था, मुझे नहीं पता, बस इतना बोला कि सर अगर कॉस्ट प्राइस को डबल और सेलिंग प्राइस को ट्रिपल कर देंगे तो हमें पैंसठ परसेंट का लाभ होता है। तो बताइएगा कि जो है सो एक्चुअल में लाभ कितनी परसेंट थी। तो हम तो शुरुआत कॉस्ट प्राइस से करते हैं, आपको पता है कि मान लेते हैं कि सर ये कॉस्ट प्राइस हम सौ मान लिए, ठीक है बेटा, शुरुआत यहीं से करो। तो जो रिवाइज्ड कॉस्ट प्राइस होगा, देखो रिवाइज्ड कॉस्ट प्राइस क्या होगा सर, तो रिवाइज्ड कॉस्ट प्राइस तो डबल कर देंगे। अभी सवाल बोला था ना कॉस्ट प्राइस को डबल मतलब दो सौ हो जाएगा। अब मुझे एक बात बताइएगा, तो यहाँ पर लाभ कितना हो जा रहा है सर, यहाँ पे प्रॉफिट इस केस में जो हो रहा है ना सर, वो हो जा रहा है हमारा कितना, पैंसठ परसेंट। सवाल खुद समझिए, यहाँ पे बोला कि अगर कॉस्ट प्राइस को डबल कर दे रहे हैं और सेलिंग प्राइस को तीन गुना तो लाभ कितना हो जाएगा, पैंसठ परसेंट। तो अब हम दो चीजें, कॉस्ट प्राइस को डबल कर दिए दो सौ हो गया, लाभ दिया हुआ तो यहाँ सेलिंग प्राइस निकल जाएगा। हाँ कौन सी, तो revise selling price, revised selling price निकल जाएगा बहादुरों। कैसे निकलेगा? अरे सर 200 जो है सो 200 का पैंसठ परसेंट लाभ मतलब क्या, एक सौ पैंसठ बटे सौ हो जाएगा। तो जैसे करेंगे डबल जीरो कट करके यहाँ से क्या निकल गया 330, मतलब रिवाइज्ड जो है सो सेलिंग प्राइस कितना निकल गया 330। यानी कि जब आप सेलिंग प्राइस को तीन गुना किए तो तीन गुना करने के बाद कितना प्राप्त हुआ बहादुरों, 330। तो सवाल खत्म हो गया कि नहीं बताओ। इसका मतलब जो है सो चलो रिवाइज तो छोड़ ही दो आप। तो ऐसा पहले कॉस्ट प्राइस हम लोग कितना माने थे, हम बोले 100, तो जो है सो इसका मतलब पहले रहा कितना होगा सेलिंग प्राइस सर, तीन गुना करने के बाद कितना निकल रहा है 330। जब अब तो जब वापस जब जाना पड़ेगा तीन से भाग देना, खत्म हो गया सीधा सीधा। तीन गुना करने के बाद जब 330 है तो ओरिजिनल सेलिंग प्राइस कैसे निकलेगा सर, तीन से भाग दे दीजिए बहादुरों, तो जैसे भाग देंगे आपको निकल जाएगा 110। तो आप साफ साफ देखते हैं पहले सौ रुपये में खरीद करके 110 में बेचते थे, तो यहाँ से जब आपको एक्चुअल लाभ हो गया कितना हो गया दस परसेंट, यानी कि पहले आपको दस परसेंट का लाभ हुआ करता था। ऑप्शन नंबर कौन सा, डी जो राइट आंसर। सीधा बात, कोई रास्ता नहीं था तो इस तरीके से आगे बढ़े। बहुत खूबसूरत सवाल है, याद रखिए एग्जाम में आने के बहुत चांसेस है, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते गए, ये पहला ही सवाल था, पहला सवाल ही खूबसूरत था। इसके अगला सवाल करने जा रहे हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे बहादुरों कुछ यूं रहा। अब देखिएगा ये चीटिंग वाले सवाल काफी पूछा जाता है। चीटिंग वाले जो सवाल होते हैं इसको कैसे आप अप्रोच करते हो। सवाल बड़ा खूबसूरत तरीके से बोल रहा है कि सर देखो एक कोई बेईमान दुकानदार है, देखिए पढ़ लेते सवाल, जो दस परसेंट खरीदते समय और दस परसेंट बेचते समय भी चीटिंग करता है। सवाल पढ़ा एक बार। एक बेईमान क्या है कि विक्रेता ने अपनी वस्तु को क्रय मूल्य पर बेचता है, है ना, बेचा। क्रय मूल्य पर बेचने का मतलब है लोगों को ये बोल रहा है कि बेटा हम तो प्रॉफिट कमा ही नहीं रहा हूं। सोचो ना, क्रय मूल्य का मतलब जितना हम खरीद कर लाए उतना ही में बेच रहे हैं। अरे भाई सौ रुपये हम सामान खरीद के लाए सौ में ही बेच रहे हैं, इसका मतलब लाभ हमको तो कमाए नहीं हम। ये लोगों से यही बोल रहा है कि हम तो लाभ नहीं कमा रहे हैं, लेकिन इसकी देखो ये कैसे चीट करता है बहादुरों, इस चीटिंग को देखो। बोला सर ये देखो वजन करते समय और बेचते समय दस दस परसेंट का चीट कर लेता है, मतलब खरीदते समय दस परसेंट का चीट करता है और बेचते समय दस परसेंट का चीट करता है। तो बताइएगा कि जो ऐसे बेईमान दुकानदार को कितना लाभ हुआ एक्चुअल में। और आपको ये बात याद रखिएगा, बेईमान दुकानदार को भी हानि नहीं होता, वो लाभ कमा ही लेता है बेईमानी करके, ठीक है, इस बात को समझिएगा। सवाल करने का बेहतरीन तरीका क्या है कि इस तरह सवालों करने का सबसे खूबसूरत तरीका है कि इंडिया में जो है सो अगर मान लेना खरीदने और बेचने का काम जो है सो ग्राम के हिसाब से होता है, तो एक किलो में कितना होता है हज़ार ग्राम। तो इस तरह के सवालों को हज़ार ग्राम के रेट से ही बनाए तो मुझे लगता है कि ज़्यादा आपको आसान हो जाएगा चीज़ें। तो हम मानते हैं कि यार देखो हज़ार ग्राम की रेट से जो है सो खरीदने गया होगा, लेकिन खरीदते समय अगर दस परसेंट का अगर चीटिंग कर लिया तो दस, तो इसका दस परसेंट कितना होगा सौ, यानी सौ ग्राम ज़्यादा तलवा लिया होगा, यानी ग्यारह सौ ग्राम की रेट से तलवा के लाया। देख लो ना, लाना था उसको एक हज़ार, लेकिन दस परसेंट चीट कर लिया, मतलब एक हज़ार का दस परसेंट सौ ग्राम एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा तलवा के ले आया, मतलब ग्यारह सौ ग्राम की रेट से तलवा लिया। जब देने की बारी आया तो फिर से दस परसेंट चीट किया। दस परसेंट देने की चीट करने का मतलब है कि बहादुरों देखो नहीं चीट करता, ये हज़ार ग्राम की रेट से तोल करके देता।
लेकिन तोलते समय दस परसेंट चीट करने का मतलब इसका सौ ग्राम क्या कर दिया बोलो, कम तोल दिया, मतलब नौ सौ ग्राम की रेट से ये दिया है। तो ओवरऑल अगर आप अगर नज़र डालिए कि ग्यारह सौ ग्राम की रेट से तुम लाए हो और नौ सौ ग्राम की रेट से दे रहे हो, तो साफ साफ तुमको यहाँ पे प्रॉफिट दिख रहा होगा ना यार, देख लो साफ साफ बोल सकते प्रॉफिट जो हम कमाए हैं दो सौ ग्राम कमाए किस पे, नौ सौ ग्राम पे। कोई बच्चा यहाँ पे हाई ग्यारह सौ मत ले लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर अगर लाभ कमा रहे हैं तो लाभ के केस में कॉस्ट प्राइस छोटा होता है और सेलिंग प्राइस बड़ा होता है। इसमें दोनों छोटा कौन है, नौ सौ, मतलब उसी कॉस्ट प्राइस होगा, क्योंकि आपको लाभ परसेंट कॉस्ट प्राइस पे निकाला जाता है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। और गुना क्या कर लीजिएगा आप लोग, हंड्रेड कर लीजिएगा। तो सर यहाँ से जो आंसर आएगा एक बटे नौ का मतलब ग्यारह से एक बटे नौ गुने दो कर दीजिएगा, तो आंसर क्या होगा, बाईस सही दो बटे नौ परसेंट। तो इस तरह से आप बोल सकते हैं सर जो नेट हमारा जो जो प्रॉफिट रहा होगा बाईस सही दो बटे नौ परसेंट रहा होगा। ये भी मेंस में आया सवाल है, बहुत खूबसूरत सवाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि हर कॉन्सेप्ट जो है जो मेंस के लिए जरूरी है, अगर आप मेरा प्रीलिम्स का वीडियो देखेंगे तो हो सके वहाँ पे यहाँ सवाल का लेवल काफ़ी डिफिकल्ट आपको मिले, क्योंकि एसआई का एसआई का जो वीडियो था प्रीलिम्स का फ्री हम लोग पढ़ाए भी थे यूट्यूब पर, आपको ये बात पता होगा। लेकिन अब क्या चल रहा है कि अब जो है सो मेंस का चला रहे हैं, तो कि मेंस में उस लेवल के सवाल का प्रैक्टिस कर सको। अगर किसी बच्चे लगता है कि नहीं सर हमको मेंस में ऑफलाइन के लिए पढ़ना है, तो आप बिल्कुल ऑफलाइन आ सकते हैं। ब्रांच मंगला में हमारा, बिलासपुर की बात कर रहा हूँ, मंगला में हमारा ब्रांच है, आके आप बिल्कुल विजिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए एक और सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका, बहुत ही खूबसूरत सवाल है बहादुर। आइए बात करते हैं सवाल आखिर है क्या और हम डील कैसे करेंगे, इस बात को भी एक बार आपको समझना पड़ेगा। देखिए बहादुर होता क्या है, बोला एक आदमी को जो ना, देखो एक आदमी जो है सो ठीक है, एक लैंड को कितना बेचा, सात सौ बीस रुपये में, कितना का नुकसान हो गया भाई, पचहत्तर परसेंट, पच्चीस परसेंट का। तो बोला सर अगर वो पच्चीस परसेंट लाभ कमाना चाहे तो कितना बेचेगा, सुन कोई दिक्कत नहीं, पेन मत चलाना। अगर आप मुझे इतना बता दो कि सर ये पच्चीस परसेंट का मतलब क्या समझे, हम बोले यार पच्चीस परसेंट लॉस का मतलब सौ का सामान कितना बेच दिया बेटा, पचहत्तर में। क्वेश्चन बोला नहीं सर हम पचहत्तर में तो नहीं बेचे थे, हम तो सात सौ बीस में बेचे थे। हम बोले कोई बात नहीं है, हमारा पचहत्तर का मान तुम्हारे सात सौ बीस के बराबर है, ठीक है। तो हमारा पचहत्तर का मान बहादुर इसके सात सौ बीस के बराबर होगा, ठीक है। सर यहाँ से एक का मान क्या होगा, हम बोले एक का मान होगा सात सौ बीस बटे कितना हो जाएगा बहादुर, पचहत्तर। अब सवाल बड़ा सर हमको लाभ कमाना कितना, पच्चीस परसेंट, और पच्चीस परसेंट लाभ का मतलब सौ का सामान एक सौ पच्चीस में बेचना, ठीक है। तो एक सौ पच्चीस में बेच दो, सीधा सीधा बात। तो सर एक का मान तो पता है, एक सौ पच्चीस से सीधे सीधे मल्टीप्लाई कर दो, हम बोले बहुत बढ़िया। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा पेन चलाने की नौबत आपको नहीं आना चाहिए सर। पच्चीस से कराओ पाँच बार में से, पच्चीस से कराओ तीन बार में, तीन से करा दो सर सीधा सीधा। अच्छा ये बीस है है ना, तो सर ये करा दो कितना, दो सौ चालीस बार में, और दो सौ चालीस चौबीस पंचे कितना होता है, बारह सौ। तो सीधा सीधा आंसर मार सकता है sir twelve hundred is your right answer, ठीक है। तो अगर आप बारह सौ बेचेंगे बहादुर तभी जाकर के पच्चीस परसेंट का लाभ होगा, वरना दिक्कत होगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर। तो कोई भी सवाल हो आपको इसी अंदाजे बनाना होगा, तभी आप जाकर के समय बचा सकते हैं। एक अच्छी बात है एसआई मेंस का, एक अच्छी बात है कि यहाँ पर टाइम जो है सो सारे बच्चों को कम दिया गया।
दो घंटे में सौ क्वेश्चन करनी है। तो अगर आप प्रैक्टिस, अगर अभी भी अगर एक्स वाई जेड वाले मेथड से कर रहे हो बहादुर, समय नहीं बचा पाओगे। और यहाँ पर वो बच्चे सेलेक्ट हो जाएंगे जो इस मेथड को, अप्रोच को क्या करता है, अडॉप्ट करता है। अगर अभी भी कोई दिक्कत जाएगा तो आप देखिए यूट्यूब पर हम सी सेट के लिए जो वीडियो पढ़ाए थे वहाँ पे चैप्टर वाइज जिन बच्चे का बेसिक वीक है, आप यूट्यूब पर जा करके हमारे एस जो CGPSC के लिए जो हम अठारह वीडियो डाले हैं वो वीडियो तुम्हारे लिए बहुत काम का, ध्यान रखना। जिन बच्चे को बेसिक से समझना होगा मैथ्स तो वहाँ जा सकते हो। यहाँ पर जो क्वेश्चन करा रहे हैं थोड़ा सा लेवल बहुत अच्छा है, लेकिन हाँ बेसिक से करा रहा हूँ, यहाँ पर ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, क्योंकि ये आपकी इस मेथड की आपकी डिमांड है तभी आप समय बचा सकते हैं। सौ क्वेश्चन दो घंटे में करना इतना आसान बच्चे के लिए नहीं होगा अगर वो प्रैक्टिस नहीं करता है तो। चलिए एक और सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है बहादुर, ये बात करते हैं एक बहुत ही खूबसूरत सवाल। ये सवाल आपको कई अलग अलग एग्जाम में देखने को मिल चुका है। बोला सर देखिए, एक जो रिस्ट वॉच है उसको खरीदा गया कितना में, चार सौ पचास में। जिस कीमत पर खरीदा जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉस्ट प्राइस, मतलब क्रय मूल्य। अब हो क्या रहा समझिए ध्यान से, हो क्या रहा है, इसको इस तरीके से मार्केट में उतार दिया, मतलब लिस्ट प्राइस का मतलब मार्क प्राइस, ठीक है, अंकित मूल्य। इस तरह से अंकित करके इसको मार्केट में उतार दिया कि अगर ये दस परसेंट का छूट दे रहा तब भी इसको बीस परसेंट का लाभ हो रहा है। तो बोले सर लिस्ट प्राइस बताओ ना, और लिस्ट प्राइस का मतलब होता है मार्क प्राइस, मतलब हिंदी में बोलते हैं इसको अंकित मूल्य। तो एक बात आपको रिलेशन कई बार समझा चुका हूँ, फिर समझाता हूँ इसको, है ना। देखिए सवाल कैसे सेकंड में खत्म करता है, बहादुर सेकंड में खत्म होगा। जब जब कभी किसी सवाल में डिस्काउंट और प्रॉफिट परसेंट एक साथ हो बहादुरों, या फिर डिस्काउंट और आपको लॉस परसेंट एक साथ हो, तब यहाँ पे याद याद रखिए क्या, एक रिलेशन याद रखिएगा कि सीपी और एमपी का रेशियो निकाल सकता है। क्या सीपी बराबर हंड्रेड माइनस क्या होता है बहादुरों, डिस्काउंट परसेंट, और ये हो जाता है हंड्रेड प्लस क्या हो जाता है बोलो प्रॉफिट परसेंट। ये बात समझ में आ गया? हम बोले हाँ ठीक है। अब समझो दस परसेंट है डिस्काउंट, तो सौ में दस जगह कितना बचेगा नब्बे, और यहाँ पे बीस परसेंट क्या दिख रहा है आपको लाभ, तो सौ प्लस बीस कितना होगा मतलब एक सौ बीस। सर इसका रेशियो निकाल लो, हम बोले तीस से करा दो तीन बार में, तीस से करा दो कितना बार, चार बार में। तो यहाँ से आपको एक बात समझ में आ गया होगा क्या कि सीपीएमपी का रेशियो आ चुका है, और हमारे हिसाब से सर कॉस्ट प्राइस तीन होगा तो मार्क प्राइस कितना होगा चार। सवाल बोला नहीं सर ये तीन का मान सवाल कितना दिया बोलोगे सर चार सौ पचास, देख लो, यानी कि कितना गुना डेढ़ सौ गुना, देख लो, है ना, देख लो तीन का मान अगर एक, एक चार सौ पचास तो एक का मान एक सौ पचास, तो ये चार का मान कितना होगा बहादुरों सर इसको भी एक सौ पचास कर दो तो क्या होगा छः सौ। तो आप देख पा रहे हैं कि तीन का मान अगर साढ़े चार सौ, एक का मान डेढ़ सौ, तो चार का मान कितना होगा बहादुरों छः सौ। तो सिक्स हंड्रेड जो राइट आंसर देख लीजिए, इसका जो मार्क प्राइस रहा होगा मार्केट में कितना रहा होगा छः सौ रहा होगा, ठीक। चलिए आगे इस तरह सवालों को आप उम्मीद करते हैं कि इसको जरूर नोट्स बना लेना, क्योंकि काफी महत्वपूर्ण है और कई अलग अलग एग्जाम में सवाल को पूछा गया है। इवन आपके CGPSC में सवाल को पिछले साल के सी सेट में पूछा गया था, डेटा वहां पे कुछ अलग था लेकिन पूछा इसी तरह का सवाल था। तो जो भी महत्वपूर्ण टाइप हो सकता है, जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकता है आपके सीजी है ना, जो एसआई का मेंस में, उसमें मैं बिल्कुल प्रयास कर रहा हूं कि उसी टाइप के सवाल करा दो। लेवल में कोई कंप्रोमाइज हम पहले भी नहीं करते थे, आज भी नहीं करूंगा, ठीक है। आइए एक और सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है, बहुत ही खूबसूरत सवाल है, मैं चाहता हूं इस सवाल को देखा जाए एक बार, क्या लाजवाब सवाल है।
एक विक्रेता ने एक वस्तु की कीमत कीमत उत्पाद लागत से 40% अधिक पे निर्धारित किया गया, मतलब अंकित किया गया है। और आपको पता है कि कॉस्ट प्राइस पर अंकित किया जाता है। जैसे 40% बोला तो हम तुरंत समझ गए कि देखो 100 का सामान है सर, तो मार्केट में 40% बढ़ा के चिपका दिया। 100 का सामान 40% बढ़ा के मतलब मार्केट में कितना में चिपका दिया बोलोगे सर, मार्केट में 140 रुपये में चिपका दिया। ठीक है, हम बोले बहुत बढ़िया, 100 का सामान सीधा सीधा 140 में चिपका दिए। अब सामान बोला सर 20% का छूट दे दिया। हम बोले बहादुरों छूट हमेशा किस पे दिया जाता है सर, मार्क प्राइस पे दिया जाता है, ध्यान रखना। तो 140 पर कोई बच्चा अगर 20% देगा, मुझे बताओ, पेन मत चलाइए कोई बच्चा, रुक जाओ रुक जाओ सर। किसी भी नंबर का 10% निकालने के लिए एक ही बात याद रखिएगा कि एक डिजिट के बाद पॉइंट चिपका देंगे। तो सर 140 का 10% तो चौदह होगा, तो 20% कितना होगा, 28 होगा, मतलब 28 रुपये यहाँ पे क्या होगा, माइनस होगा। तो फाइनली 28 माइनस करेंगे, सामान कितना बिक गया, अरे सर सामान तो 112 रुपये में बिकेगा, तो यहाँ से सेलिंग प्राइस कितना हो गया, 112। मेरा एक सवाल आपसे होगा कि सामान खरीदे कितना हम 100 रुपया में और बेच कितना में रहे हैं सर आप 112 में, तो इस केस में आपको जो प्रॉफिट हो रहा है कितना हो रहा है, साफ साफ 100 का सामान 112 में बेचेंगे सर, हमको जो लाभ हो रहा है बारह रुपया का लाभ होगा। अब यही सवाल पर नजर डालें, सवाल नहीं सर हमको तो यहाँ पर अड़तालीस रुपया का लाभ हो रहा है। हम बोले कोई बात नहीं, हमारे हिसाब से हमको बारह रुपया का लाभ हो रहा है। तो ये बारह का मान बहादुरों कितना होगा, अड़तालीस के बराबर, तो यहाँ से आप करा सकते हैं सर एक का मान कितना होगा चार, और बोला सर कॉस्ट प्राइस कितना होगा, तो हम सौ माने थे बहादुरों, दो जीरो इधर चिपका देना और दो जीरो इधर चिपका देना, तो चार पर दो जीरो चिपकाएंगे तो चार सौ जो राइट आंसर देख पा रहे हैं वही पूछा है। ऑप्शन नंबर कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर सी में आपको आंसर दिख रहा होगा, दौड़े दौड़े। ठीक है, तो इस तरह से आपको अप्रोच लगाना है ताकि कम समय में सवाल को, डिफिकल्ट सवाल को हम कैसे खत्म कर सकते हैं, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है बहादुरों। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं अगला सवाल का। एक और खूबसूरत सवाल आपके स्क्रीन पे आने को बेताब है, देख लीजिए कितनी बेहतरीन सवाल है। ये चीटिंग पर एक और सवाल है, ये चीटिंग पर एक सवाल इस तरीके से ये पढ़ लेता सवाल है क्या, बहुत ही खूबसूरत। सुधीर ने अपनी वस्तु के उत्पाद लागत के केवल 8% अधिक पर बेचने का दावा किया। ठीक है भाई, मतलब सीधा सीधा बोल सकता है कि अगर 100 का सामान 108 में बेच रहा है तो 8% तो लाभ ये इससे भी कमा लिया, समझे कि नहीं। ठीक है, आगे क्या बोलता है, लेकिन एक ऐसे वाट का उपयोग किया, वाट मतलब जिससे तोलते नहीं हो यार ये, है ना, जिसमें एक किलो दो किलो लिखा रहता वही चीज़ है। ठीक है, जो वेट जो करते हो आप लोग। ठीक है, तो ऐसे वाट का इस्तेमाल किया जिस पर 750 ग्राम लिखा हुआ था, मतलब एक जो लोहे का जो बना था साढ़े सात सौ ग्राम का था, एक किलो का नहीं था, तीन पौवा का था, समझे कि नहीं। लेकिन अब क्या, हालांकि वास्तविक वजन उसका 720 ग्राम था, लो लिखा है 750 ग्राम, लेकिन उसमें एक्चुअल उसका वजन 720 ग्राम है, मतलब 30-30 ग्राम वो मार रहा है सबसे, देख लो। तो वही बोला था कि सब बताओ सर सुधीर के द्वारा अर्जित किया गया वास्तविक लाभ प्रतिशत कितना था। तो एक तो, एक तो हम सीधा सीधा बोल सकते हैं सर आठ परसेंट लाभ। देखो ना, सौ का सामान अगर आठ परसेंट अधिक पर अगर आप कोई बच्चा सेल करेगा तो एक पहला लाभ तो हम सीधा सीधा बोलेंगे सर आठ परसेंट तो तुम बिना चीट किए भी कमा रहे थे, अगर आप चीट नहीं करते तब भी आठ परसेंट लाभ कमा रहे थे, लेकिन चीट करने के कारण दूसरा लाभ कितना कमा लिए बताऊं क्या, हम बोले कितना, अब देखते रहो यहाँ पे देखो दूसरा लाभ कितना कमा लिया मैं दिखाना चाहता हूँ। एक लाभ तो सॉलिड आठ परसेंट कमा लिया था बिना चीट किए, सर एक चीज़ बताओ मुझे, 700 ग्राम लिखा हुआ था 750 और 720 ग्राम करके तुम दे रहे हो, फिर वही बात है कि कितना लाभ कमा रहे हो 30 ग्राम, किस पर, अभी थोड़ी देर पहले समझाया था, जो छोटा होगा उसी पर निकालेंगे, और छोटा कौन सा है बहादुर 720, और गुने क्या कर लेंगे इसको यहाँ पे 100 कर लेंगे, ठीक है। तो कट जाएगा 24 बार में, ठीक है भैया, कटा दो सर 4 से, तो ये हो जाएगा पच्चीस बटे कितना हो जाएगा छः। तो यहाँ पर जो है सो जो इसको लाभ कमा रहा है पच्चीस बटे छः परसेंट, तो ये दूसरा लाभ है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे पी टू, ये पी टू बोल देंगे। आपको पता है पहला जो है सो परसेंट आठ परसेंट, दूसरा जो है सो कितना सर पच्चीस बटे छः। और जब दो प्रॉफिट को जोड़ते हैं बहादुरों, कैसे जोड़ते हैं तो मैं बता दूं, तो नेट प्रॉफिट जोड़ने में मैं आपको कौन सा बताता हूँ, ठीक है, ऊपर ले लेता हूँ, जगह कम बचेगा, ठीक है भाई, चलो इधर आओ। तो यहाँ पे बहादुरों, तो सर ये नेट प्रॉफिट कैसे होगा, नेट प्रॉफिट के लिए बहादुर फार्मूला क्या होता है समझ लो, फार्मूला क्या, successive percentage P one plus P two और plus P one into P two बटे कितना होगा सौ। और भी तरीका है इस सवाल को बनाने का, लेकिन ये जल्दी से बन जाएगा इसलिए बता रहा हूँ, जो चीज़ें डायरेक्ट दिख गया तो जल्दी बना लेना चाहिए। तो यहाँ पे पहला हमारा आठ है, दूसरा हमारा कितना बहादुर पच्चीस बटे कितना हो जाएगा छः, और अब देखो यहाँ पे ये क्या होगा आठ गुने पच्चीस बटे छः, और ये डिवाइड क्या कर लेंगे हम लोग सौ से कर लेंगे, खत्म। अब देखिए होता क्या है कि सर पच्चीस से कराओ चार बार में, चार से करा दो कितना बार में बोलो सर ये दो बार में, दो से करा दो कितना तीन बार में। अब सीधे सीधे बोल दो, हम बोले क्या सर देखो यहाँ पे हम बोले क्या इसको भाग दे दो, छः चौका चौबीस यानी आठ और चार बारह, बारह प्लस यहाँ पे एक बटे छः और ये प्लस यहाँ पे कितना होगा ध्यान से देख लो सर, यहाँ से एक बटे तीन है तो इसको ऊपर नीचे छः बनाने के लिए नीचे क्या करेंगे सर, इसको हम दो बटे छः कर सकते थे, हम बोले बहुत बढ़िया। तो यहाँ से देखिए फाइनली बारह प्लस ये वन बाई टू होगा, वन बाई टू का मतलब सीधा सीधा बोल सकते हो सर यहाँ पे साढ़े बारह परसेंट का लाभ हुआ। तो ये बड़ा अच्छा सवाल था, आप देख सकते हैं दोनों को मर्ज करते हैं आपका आंसर आ चुका है, कितना हो जाएगा सर 12.5 परसेंट। तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, इसको कोई बच्चा इग्नोर नहीं मार सकता, ध्यान रखना जब दो प्रॉफिट को मर्ज करना हो तो, क्योंकि सिर्फ प्रॉफिट रहता कोई दिक्कत नहीं, चीटिंग के साथ जो प्रॉफिट कमाए उसको भी यहाँ पे मर्ज करके दिखाना पड़ेगा। उम्मीद करते हैं भाई सब कुछ क्लियर होगा। आइए अगले मुलाकात करते हैं। आइए देखिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए, Competition Community गाइस पूरी छत्तीसगढ़ के अंदर एक अलग ही एजुकेशन लेवल में जो बदलाव लाया है वो ये है कि अभी तक जो बच्चे खास करके टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के बाद जो जनरली बच्चे पीएससी करते थे, पीएससी बाद जिनका नहीं होता था फिर वो दिक्कत हो जाता, परेशान हो जाते थे, या बहुत बच्चे टेंथ लेवल पे ट्वेल्थ लेवल पे यार कहीं काम करने चला जाता था, कुछ भी करने जाता था, लेकिन क्योंकि उसको जानकारी नहीं था। आपको पता होना चाहिए टेंथ के बाद ट्वेल्थ के बाद आप गवर्नमेंट जॉब ले सकते हैं, ग्रेजुएशन तक वेट करने की जरूरत नहीं है। इन सभी जानकारी के लिए गाइस Competition Community अलग से एसएससी बैंक और रेलवे का सेपरेट बैच, सेपरेट फैकल्टी जो है सो आपको लेकर के आ रहा है। आपको पता होगा कि मैं अपनी पूरी टीचिंग करियर में एसएससी बैंक वाले को ही पढ़ाता था, ये पीएससी को इस साल से पढ़ाया हूं मैं, क्योंकि पीएससी का मैथ्स का लेवल उतना नहीं रहता जितना एसएससी का होता है, ठीक है भाई। तो ये अच्छी बात है कि हम एसएससी से आकर के आपको पीएससी और ये एसआई मेंस पढ़ा दे रहा हूँ, लेकिन मैं मूल रूप से जो फैकल्टी हूँ एसएससी और बैंक का हूँ। तो छत्तीसगढ़ में एसएससी को लेकर के बहुत जागरूकता फैलाएंगे, ताकि कोशिश करेंगे कि कम से कम बच्चे जो है सो इधर उधर प्राइवेट नौकरी की ओर जाएं, क्योंकि यहाँ पे नौकरियों की बहुत ज़्यादा होती है। रेलवे आपको पता है कि एक लाख पैंतीस हज़ार वैकेंसियाँ देने वाली है, कितना, एक लाख पैंतीस हज़ार।
ठीक है भाई। रेलवे पोस्ट देने जा रही है एक लाख पैंतीस हज़ार, अभी अब अनाउंस भी किया था एक लाख पैंतीस हज़ार। तो जो जो भी बच्चे थोड़ा सा पढ़ना और जिसका जीएस अच्छा है, रेलवे में इंग्लिश तो पूछती नहीं है, तो थोड़ा चांस है। अगर लगता है कि नहीं सर छः महीना हम शिद्दत से दे सकते हैं तो जरूर देने आना, फिर सिलेक्शन हम पे छोड़ देना। कंप्यूटर लैब सब कुछ फ्री है, हाइब्रिड क्लासेस फ्री है, लाइब्रेरी फ्री है। सोचिए जो बच्चे बारह सौ तेरह सौ रुपया महीना लाइब्रेरी देने जा रहे हैं पर मंथ, अब भाई तो तुम इससे तो एक साल में तो तुम पंद्रह हज़ार का लाइब्रेरी का पैसा वसूल कर लिया, जितना हमारे फी नहीं है, सोचो। तो ये बेनिफिट है। लेकिन इसके लिए सारे बच्चे पार्टिसिपेट करें मेगा टेस्ट में, इसमें आपको कोई चार्जेज नहीं होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट इसका रजिस्ट्रेशन कर लीजिए ताकि आप जो है टॉप फिफ्टी में आकर के प्राइस जीत सकते हैं। इस बार टॉप टेन नहीं, टॉप फिफ्टी वालों को प्राइस देने जा रहा है, ध्यान रखना इस बात को। सर तो फ्री मेगा टेस्ट कब होगा? तो ये चौदह मार्च को डेट याद रखिएगा, चौदह मार्च, ठीक है भाई। रजिस्ट्रेशन ओपन है और ये टैबलेट जीतने का सबसे बेहतरीन मौका इससे कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि टॉप थ्री में आओगे तो सबको टैबलेट दिया जाएगा। दस चार से लेकर के बीस तक का रैंक आएंगे तो बैग और बुक दोनों दिया जाएगा बहादुरों, और इक्कीस से लेकर पचास तक आएंगे तो एक खूबसूरत सा ब्लैक कलर का बैग दिएगा, है ना, ताकि उसके साथ तुम घूम भी सकते हो लेकर के, ठीक है। चलो अब हम सीधे सवालों की रुख करते हैं बहादुरों। सवाल एक और खूबसूरत आपके स्क्रीन पे आ चुका है और इस तरह के सवालों को देखो हम कैसे एक लाइन में खत्म करते हैं, ठीक है। देखिए, एक व्यापारी तीस रुपया प्रति किलोग्राम की दर से ज्वार जो है सो खरीदता है, उस अनाज का बीस परसेंट व्यर्थ हो जाता है, मतलब वेस्ट हो जाता है। अब क्या बोला, अब वह शेष अनाज को इस प्रकार की तरह बेचना बेचने की योजना बनाता ताकि वह चालीस परसेंट जो है सो समग्र लाभ का मतलब ओवरऑल जो है सो टोटल पे लाभ वो कमा सके, ठीक है। हम बोले अच्छा, तो बोला कि बताइए सर कि किस कीमत पर उसको बेचना पड़ेगा। हम बोले बीस परसेंट तो इससे वेस्ट हो गया, तो ऐसे मन में मान लिए, देखो बेटा मन में मान लिए कि हम सौ किलो खरीदने गए थे, मान लीजिए कि हम सौ किलो ज्वार खरीदने गए और हमको रेट क्या पड़ा बेटा तीस रुपया, और हम इसी पर यानी ओवरऑल का मतलब सब पर टोटल सौ किलो पर हमको कमाना है। हम बोले ओवरऑल पर कितना कमाना, चालीस परसेंट लाभ। हम बोले हाँ, तो सर इसका मतलब एक सौ चालीस बटे कितना हो जाएगा सौ। अब इसी को इसमें तो टोटल हो गया, हाँ, लेकिन सर जानते हैं इसमें बीस परसेंट तो खराब हो गया, यानी जो सौ किलो खरीदे थे उसमें हमारे बेचने के लिए कितना होगा बेटा अस्सी किलो, और ये अस्सी किलो को कितना पे बेचोगे, एक्स बटे है ना एक्स परसेंट लाभ पर बेच देंगे, तो एक्स बटे सौ कर लो, सीधा सीधा तुम्हारा आंसर आ जाएगा। रेट तो तुम्हें पता नहीं है, है ना, तो डायरेक्ट सीधा सीधा निकाल लेंगे, हमारा खत्म हो जाएगा। रेट पूछा है ना, हम बोले हाँ ठीक है भाई, चलो कुछ जरूरत नहीं करने का। सर करना क्या, हम बोले कुछ नहीं है, देखो सौ से सौ कटा देना सीधा सीधा, ठीक, जीरो जीरो कटा दो, आओ इधर, तो ये x का जो मान है रेट तुरंत पता चल जाएगा तुम्हारा। तो सर ये हो जाएगा हमारा सौ, ये हो जाएगा हमारा बेटा कितना तीस, ये हमारा कितना हो जाएगा चौदह, ठीक है, और ये हमारा कितना हो जाएगा देखो यहाँ पे आठ, चार से करा देंगे दो बार में बेटा, चार से करा देंगे इसको कितना पच्चीस बार में, ठीक है भाई। अब समझो ये दो से करा देंगे कितना बार में, बोलो ये पंद्रह, ये सात बार में करा दो, सात बार में, ठीक। तो यहाँ पे देखो सात दूनी चौदह, समझिए ध्यान से, ठीक है, तो कितना हो जाएगा फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। तो जो ये रेट होगा वो तीस रुपया के रेंज से फिफ्टी टू पॉइंट फाइव का रेट से क्या करना होगा आपको बेचना पड़ेगा, ठीक है भाई। तो हमने सीधा सीधा मल्टीप्लाई करके आपको यहाँ पे बता दिया, कुछ नहीं करना, पच्चीस गुने क्या कर देना बोलो बाद में इक्कीस कर देना, सीधा सीधा आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर क्या सी, सीधा भाई। तो अगर सौ किलो खरीदा लेकिन बीस किलो तो वेस्ट हो गया ना, तो अस्सी किलो ही बेचोगे ना भाई। तो अस्सी किलो को भाई किस रेट से बेचेंगे वो नहीं पता था, लेकिन लाभ जो कमाएंगे वो भी यहाँ पे हम दे दिए सीधा सीधा, ठीक है भाई, मतलब एक्स रेट से बेच देंगे, खत्म।
तो आप देख लो टोटल को 80 से भाग देंगे, आपका आंसर आ जाएगा 52.5 केजी। तो उम्मीद करते हैं बड़ा छोटा सवाल था लेकिन खूबसूरत सवाल है, बच्चे गलतियां बहुत करते हैं, ठीक है। आइए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे हम बात करके लेके आते हैं, क्या सवाल है देखिएगा। एक और बेहतरीन सवाल, मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल, अगर आप मेंस देने जा रहे हैं तो इस सवाल को जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। कैलकुलेटिव सवाल देखो, लाख में दिया हम लाख भूल जाएंगे, फिलहाल हम इसको छिहत्तर मान लेंगे, इसको बिरानवे मान लेंगे ताकि हम डेटा के साथ खेल सकें। आप लोग गलती क्या करते हैं, पॉइंट को लेकर के ना बड़ा परेशान हो जाते हैं। सर पॉइंट आ गया अब क्या करूं, हम बोले कुछ नहीं करना, दिखाता हूं क्या करना। सवाल बड़ा सर देखो, एक डीलर जो है ना, अगर वो 7.6 लाख में कार को बेचता है, उसको जो है सो कुछ लाभ होने बजाय हानि हो जाता है, कुछ हानि हो जाता है, ठीक है। 7.6 लाख में बेचेगा कार को तो कुछ हानि होगा, लेकिन अगर उसी कार को अगर वो नौ लाख बीस हजार में बेच देगा बेटा तो उसको जो है सो लाभ होगा, और लाभ कितना होगा, जो हानि था उससे 3 गुना होगा, थ्राइस होगा, ठीक है। मतलब पहले भी सेलिंग प्राइस है, बाद में भी सेलिंग प्राइस है, पहले वाले सेलिंग प्राइस के साथ इसको हानि हो रहा था और बाद वाला जो सेलिंग प्राइस के साथ क्या हो रहा है, उसको लाभ हो रहा है, ठीक है भाई, ठीक है। तो सवाल बड़ा सर बताओ कि कार का कॉस्ट प्राइस क्या होगा। इस सवाल को सबसे करने के सबसे बेहतरीन खूबसूरत तरीका मैं आपको पहले ही बता चुका हूं और मैं उम्मीद करूंगा ये बात करोगे। फिलहाल मैं 7.6 को 76 मान लिया, इसको 92 मान लिया, पॉइंट के चक्कर में ना पड़ो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आइए, आपको पता होनी चाहिए सर, लाभ के केस में सेलिंग प्राइस बड़ा होता है, हानि के केस में सेलिंग प्राइस छोटी होती है। आप बस इतना समझ लीजिएगा कि प्रॉफिट और लॉस का जो रेशियो है बहादुरों, वो तीन अनुपात कितना एक है, इतना काम करना है आपको। तो ऊपर में जो सेलिंग प्राइस होगा उसको छियानवे मान लिया, 9.6 को हटा दो, पॉइंट भूल जाना फिलहाल, कॉस्ट प्राइस नीचे होगा, है ना, आप समझो। लेकिन नीचे जो है सो लॉस हो गया, लॉस के केस में सेलिंग प्राइस छोटा होता है, कॉस्ट प्राइस ऊपर होता है, तो यहाँ पे जो 76 है इसको नीचे रख लीजिए बहादुरों, ये 92 है सॉरी, ठीक है, 92 है, 96 नहीं है, देख लीजिएगा, ठीक, ये 92 है। अब यहाँ पे क्या होगा, 76 होगा। तो सर ये सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस का जो डिफरेंस होता है उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, प्रॉफिट नाम देते हैं, ठीक है बात रहो। सर कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का डिफरेंस को क्या बोलते हैं हम लोग, लॉस नाम देते हैं। और ये रेशियो देख लीजिए, ये होगा 3, तो ये कितना हो जाएगा बहादुरों, 1। समझो कितना खूबसूरत तरीका बताता हूँ एक लाइन में सवाल खत्म करने का। सर ये जो गैप है ये प्रॉफिट का गैप है, ये लॉस का, तो यहाँ से यहाँ 3 का गैप है, यहाँ से यहाँ 1 का, तो टोटल यहाँ से यहाँ लेकर के गैप कितना होगा सर, 3 और 1 कितना, टोटल गैप कितना हो गया 4। और अगर डेटा के हिसाब से देखा जाए तो टोटल गैप कितना होगा, तो सर 92 और 76 का डिफरेंस होगा बहादुर वो 26 होगा। तो 4 का मान सीधा सीधा बोल सकते हैं 26, यहाँ से 1 का मान अगर कोई निकालना चाहे बच्चा तो निकाल सकता है 6 पॉइंट कितना बहादुरों 5, देख लीजिए फटाफट से। यानी कि आप बोल सकते हो सर एक रेशियो यहाँ पे क्या होगा, लाभ हानि था, तो यहाँ से दो तरीका निकल जाएगा, देखो यहाँ पे, तो सर ये एक रेशियो का मान निकल गया कितना 6.5, मतलब हानि हो गया है। यानी छिहत्तर में बेचकर अगर 6.5 किसी को हानि हो गया, मतलब बोल सकते हो सर यहाँ पे कॉस्ट प्राइस तो सीधा सीधा निकल जाएगा क्या, छिहत्तर प्लस कितना होगा 6 पॉइंट कितना 5, तो सर ये 82 पॉइंट जो है सो 5 में क्या क्या होगा, सामान को खरीदा होगा। ये तो ये तरीका हो गया। एक और तरीका ये हो सकता है क्या कि सर एक का मान अगर 6.4 तो क्या 6.5, तो 3 का मान कितना होगा उन्नीस पॉइंट कितना बोलो 5, तो एक काम और कर लो कि सर उन्नीस रुपये में बेचे और हमें लाभ कितना होगा उन्नीस पॉइंट फाइव, तो उन्नीस पॉइंट फाइव जब कम करेंगे तो वापस तुमको कितना मिलने जा रहा है बहादुर, एटी टू पॉइंट क्या होगा बोलो, एटी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो अब यहाँ से उम्मीद करते हैं बात क्लियर होगा, लेकिन हम इसलिए ले क्योंकि हम क्या माने थे यहाँ पे सेवन पॉइंट सिक्स, तो एक के बाद यहाँ पे पॉइंट चिपकाओगे बहादुर, पॉइंट चिपकाओगे, पॉइंट चिपकाओगे, तो यहाँ फिर से पॉइंट चिपक कितना हो जाएगा ये एट पॉइंट कितना हो जाएगा टू फाइव हो जाएगा। बात समझे कि नहीं? ये पॉइंट उनके चक्कर में पड़ते नहीं है, एक लाइन में सवाल को हम बना दिए। दोनों तरीका, या तो लाभ को घटा दो नाइन पॉइंट टू में, या फिर लॉस जो हुई है सिक्स पॉइंट फाइव उसको जोड़ दो सेवन पॉइंट सिक्स में, यहाँ से आंसर आपको ओरली मिल गया। ऑप्शन नंबर कौन सा बहादुरों सी है। चलिए आगे मुलाकात करते हैं एक और खास, क्योंकि अब सवाल है जो भी आएगा बेहतरीन सवाल है आपके लिए आने के लिए बेहतरीन है। आइए बात करते हैं, एक और अच्छा सवाल है, ये मुझे नहीं लगता किसी अभी आने वाले पिछले तीन साल में ऐसा कोई एग्जाम शायद रहा होगा जहां पर यह सवाल नहीं दिखा होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता है। पूछा है, हर बार पूछा है और ये पूछता ही रहेगा। देखिए सवाल का अप्रोच क्या होगा, कैसे बात करते हैं, कहां से शुरुआत करते हैं। बोला सर वस्तु पर बीस परसेंट का लाभ होगा, लाभ हो रहा है। हम बोले अच्छा ए बीस परसेंट लाभ का मतलब इतना सीधा समझते हैं कि सर देखो सौ का सामान एक सौ बीस रुपये में क्या किया बोलो, सौ का सामान बहादुरों एक सौ बीस रुपये में क्या किया बेच दिए। इतना तो समझ में आ गया सारे बच्चे को। सवाल बोला सर अगर इसको हम परचेज करेंगे तीस परसेंट कम में, हम बोले तीस परसेंट कम में मतलब पहले सौ में खरीदते थे, अब तीस परसेंट मतलब तीस रुपये अगर हम कम कर देते हैं मतलब अब कितना हम खरीदेंगे बोलो सत्तर में खरीदेंगे, बोलो कोई दिक्कत नहीं। अब सवाल क्या बोला, अगर इसको तीस रुपया कम में बेचे होते तो हमको पचास परसेंट का क्या होता लाभ होता। बाद में पचास परसेंट का जो लाभ होगा वो बाद वाले सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस पे होगा, स्वाभाविक है। पहले तो तुमको सीधे सीधे बीस परसेंट लाभ हो गया और बाद वाला प्रॉफिट जो है सो बाद वाले कॉस्ट प्राइस पे होगा। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं सर जब तीस तीस परसेंट कम में मतलब सत्तर में खरीदे और इस सत्तर पर अगर कोई बच्चा बचे समझिएगा कि पचास परसेंट का लाभ कमाए तो पचास परसेंट क्या होगा सर, सत्तर का पचास परसेंट बोल सकते हो सर पैंतीस होगा। क्या होगा बहादुरों, पैंतीस होगा, ठीक है। तो सत्तर प्लस पैंतीस कितना होगा बहादुरों सर, ये हो जाएगा हमारा कितना एक सौ पाँच होगा। देख लो सीधा सीधा, मतलब अब सत्तर रुपये हम खरीद गया सीधे पचास परसेंट लाभ मतलब पैंतीस रुपये लाभ कमा लिए, तो बेच कितना बना एक सौ पाँच में। अब मेरा सवाल है कि पहले कितना बेचते थे? अरे सर पहले तो एक सौ बीस में बेचते थे, हम बोले अब कितना बेच रहा है एक सौ पाँच में। हम बोले पहले की तुलना में अब आप कितना कम में बेच रहे हैं? अरे सर हम पंद्रह कम में बेच रहे हैं, देख लो। और सवाल बने सर हम पंद्रह कम में नहीं बेच रहे थे, हम तो तीस कम में बेच रहे थे, तो ये पंद्रह का मान आपका कितना हो गया तीस के बराबर हो गया बहादुरों। कैंसिल कर दीजिएगा यहाँ से, एक का मान कितना हो जाएगा दो। सीधा सीधा हम बोल रहे हैं कि पंद्रह कम में बिक रहा है, तुम बोलो तीस कम में, तो मेरा पंद्रह का मान तो मेरे तीस के बराबर, एक का मान दो। और सवाल बड़ा सर कॉस्ट प्राइस कितना होगा जिसको हम सौ माने थे, दो जीरो इधर चिपका दीजिए बहादुरों और दो जीरो इधर चिपका दीजिएगा। ये सारे बहुत महत्वपूर्ण सवाल है जी, उम्मीद करेंगे कि आप इसको बना करके प्रैक्टिस करके जाएंगे, ठीक है। आइए तो ऑप्शन नंबर डी जो राइट आंसर। आइए अगला एक और खूबसूरत सवाल आपकी स्क्रीन पे आने को बेचैन है। देखिएगा ये सवाल है, क्या खूबसूरत सवाल है। मैं अक्सर बोलता हूं कि यार जो वस्तु की बेचने की बात आती है ना, अलग रेट से खरीदा जाए अलग रेट से बेचा जाए तो वो सवाल काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। खास करके यहाँ पे मैं तीन आर्टिकल का सवाल लेकर इसलिए आया हूं ताकि आप मेंस के लेवल की क्वेश्चंस को फिल करो, बनाओ, प्रैक्टिस करो। अगर इसके बीच में भी कोई डाउट है तो हमसे बिल्कुल आकर के आप मिल सकते हो, ठीक है बहादुरों। चलिए देखते हैं क्या है।
ठीक है, चलो जल्दी जल्दी फटाफट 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 चले आ जाओ, आइए इस सवाल को पढ़े, बड़ा खूबसूरत सवाल। इस तरह शॉर्ट ट्रिक क्या होता है समझ आए, सीधा सर इस तरह जब भी सवाल आए तो आप एक ही काम करना, आर्टिकल की संख्या बराबर कर दो, एकदम फट से बन जाएगा सवाल। बोला सर एक आदमी ने तीन संतरे चालीस रुपये की दर से खरीदता है और समान मात्रा में पांच संतरे साठ रुपये की दर से खरीदता है। मतलब देखो एक व्यक्ति खरीदने का काम दो बार किया है और दोनों बार अलग अलग रेट से खरीदा, लेकिन नंबर ऑफ आर्टिकल बराबर है। अगर हम पहली बार में दस कलम खरीदे तो फिर दूसरी बार दस खरीदेंगे, लेकिन खरीदने का रेट अलग अलग हो जाएगा। और आगे अब बेचने की बारी जब आई बेटा ये एक ही रेट से बेच दिया, तीन संतरे को पचास रुपया के दर से बेच दिया, सभी को एक रेट से बेचता है, तो इसको निकटतम जो है सो बोला है कि सर लाभ प्रतिशत क्या होगा मुझे बता दो। तो आइए कितनी खूबसूरत कितना आसान सवाल को एक लाइन में खत्म करते हैं, देखिएगा। एक ही काम करते हैं, इधर आर्टिकल लिख लो बेटा, इधर आर्टिकल लिख लो, इधर रुपीज लिख लो। पहले क्या हुआ, तीन संतरे को तीन आर्टिकल को चालीस रुपये में खरीदा। आगे बोला सर अब, अब अगला रेट सर अब जो है सो पांच संतरे को साठ रुपया के दर से खरीदा, ठीक है, ये खरीदने वाला दोनों रेट है। अब बेचने की रेट देख लीजिए, नीचे लिख रहा हूँ सर, ये तीन तीन संतरे को पचास रुपया के रेट से बेच दिया। ऐसे केस में एक ही काम करते हैं, ये आर्टिकल की संख्या को बराबर करते हैं और बराबर करने के लिए आपको एलसीएम लेना पड़ेगा। तो सर तीन और पांच के एलसीएम कितना होता है, पंद्रह। तो देखो सर एक सौ कैसे हम करते हैं, पंद्रह बनाते हैं। चलो देखो पंद्रह बना दो इसको, देखिए यहाँ पे सर देखो तीन को पंद्रह बनाने के लिए इसको किससे मल्टीप्लाई करना होगा, पाँच को, पाँच से, पाँच को पंद्रह बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना होगा बहादुरों, तीन से। और बेचने का भी एक ही रेट है, तो यहाँ पर देख लो भैया, है ना, इसको पंद्रह बना के इसको पाँच से क्या कर देंगे मल्टीप्लाई। अब यहाँ पे कुछ नया दिख रहा होगा आपको, अब आपको सीपीएसपी कुछ नया दिखेगा, आंसर आ जाएगा। जब तीन से करेंगे तो देखो सर ये पंद्रह आर्टिकल को चार पंचे बीस का मतलब दो सौ रुपया में क्या क्या देखा, ऐसा सीपी क्यों लिख रहा है, आर्टिकल लिखना तो नहीं यार, ठीक है, ये आर्टिकल रुपीज है तो ठीक है सर, तो ये हो जाएगा हमारा आर्टिकल और ये हमारा हो जाएगा क्या रुपीज। मतलब सर देखो सीधा सीधा बोलो कि पंद्रह आर्टिकल कितना हम खरीदे थे, दो सौ रुपया में। एक और सर पंद्रह आर्टिकल आप खरीदे, एक और और खरीदे तो कितना हम खरीदे बताओगे सर, ये एक सौ अस्सी में खरीदे, ठीक है, मतलब पंद्रह पंद्रह आर्टिकल हम दो बार खरीदे। अब बेचने की रेट बोलूँ, हम बोले क्या सर बेचने की रेट पंद्रह रुपये हम कितना बेचे हैं सर, ढाई सौ रुपये में, पंद्रह आर्टिकल ढाई सौ में। अब मुझे बताओ सर यहाँ पर टोटल आप कितना आर्टिकल खरीदे, पंद्रह पंद्रह सर दो बार खरीदे, मतलब तीस खरीदे। हाँ टोटल कितना हम खरीदे थे बताओगे, अरे सर ये तीन सौ अस्सी रुपये हम खरीदे, लेकिन जब बेचने की बारी हुआ तो बेचने में एक ही रेट है, पंद्रह आर्टिकल ले जाओ ढाई सौ रुपया दे जाओ। तो भैया तो तुम पंद्रह आर्टिकल नहीं, तुम तो तीस आर्टिकल बेचोगे, जब तीस खरीदे तो बेचना भी तो तीस पड़ेगा, इसलिए एक और यहाँ पे पंद्रह को क्या किए बेच दिए, यानी जब पंद्रह पंद्रह दो बार खरीदे पंद्रह पंद्रह दो बार बेचेंगे। अब बेचने का रेट ढाई ढाई सौ है, तो अब देख सकते हैं सर ये तीस आर्टिकल को कितना बेच किया, ढाई ढाई सौ कितने पाँच सौ। कितना होशियार आदमी, तीन सौ अस्सी में खरीदा और कितना बेचा बहादुरों पाँच सौ में। तो साफ साफ बोल सकते हैं सर जो हमको लाभ हुआ है, जो लाभ हुआ बहादुरों वो हमारा एक सौ बीस का लाभ हुआ, किस पर, तीन सौ अस्सी पर। और जब गुना सौ करेंगे तो यहाँ से जो तुम्हारा लाभ प्राप्त होगा वो कितना होगा बता दूं क्या, thirty one point five seven percent, ठीक है। तो इसका क्या होगा, इसके आसपास में अगर बात करें तो बत्तीस परसेंट जो है सो लाभ आप मार सकते हो सर थर्टी टू पॉइंट एग्जैक्ट निकाल दिए, देख लो ऑप्शन कहाँ पे है, है ना। तो ऑप्शन नंबर कौन होगा, ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर, देख लीजिएगा। हालांकि बड़ा क्लोज ऑप्शन दे दिया है, ये गलत हो जाएगा ना, मतलब आपको क्योंकि थर्टी वन फाइव से थोड़ा बड़ा है तो हम बत्तीस ले लिए, ठीक है भाई, याद रखिएगा। तो बड़ा अच्छा सवाल था, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, इसको आप जल्दी पढ़ें तो ध्यान रखना इस बात को, ठीक है, प्रॉफिट लॉस का। चलिए बात करो अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे एक और खूबसूरत सवाल है, बहुत बेहतरीन सवाल है, उम्मीद करते हैं इसको आप कर सकते हो। कोशिश कर रहे हैं कि वही सवाल कराए जो ऑलरेडी बड़े बड़े एग्जाम के मेंस में पूछा गया है। आपको पता है कि तुम नए नए सवाल कराने के लिए बहुत ही चीज जानते हैं, है ना। आप ऐसा ही मेंस का पढ़े उसका सवाल यहाँ रिपीट नहीं हुआ, आप सी जी एन सी जी C G P S C का सी सेट पढ़े, वहाँ पे सवाल अलग था, यहाँ पे सवाल आपके लिए अलग है। तो हर बार हम सवाल को बिल्कुल कुछ ना कुछ नया लेकर के आते ही हैं ताकि आपको लगे कि हाँ सर प्रैक्टिस सही हो रहा है। क्योंकि आपके पास आसपास जो भी बुक है वो लोकल बुक हो या कभी आर एस अग्रवाल हो, इसमें उस लेवल के सवाल नहीं मिलेंगे जो लेवल का मैं करा रहा हूँ। आपके आसपास जो बुक होगा, कोई कोचिंग का नोट्स होगा, उठा के देख लेना, ये लेवल के सवाल आपको नहीं मिलने वाले हैं, ध्यान रखना। और ना उससे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, ये भी बताता हूँ पहले। जैसे हम आपको हर बार बोलते हैं कि आपकी जो सीजी व्यापम है और पीएससी है वो एसएससी सीजीएल को बहुत फोकस कर रहा है, तो आपको उस लेवल के सवाल करनी पड़ेगी। आइए क्या खूबसूरत सवाल है, बोला कि देखो सर गीता ने एक जमीन को खरीदा, एक लैंड को कितना छियानवे हजार में, उस जमीन के दो बटे पांच हिस्से को उन्होंने छह परसेंट के नुकसान पर बेच दिया। तो बोलता सर ये ओवरऑल उस जमीन पर दस परसेंट का लाभ कमाना चाह रहा है, तो रिमेनिंग जो जमीन बच गया उसको कितने परसेंट के बाद रो इसको जो है सो हाँ लाभ पर बेचना पड़ेगा। हम बोले छियानवे हजार के कोई काम नहीं है, क्यों? अरे टोटल प्रॉफिट को टोटल प्रॉफिट के बराबर कर दो, बाद रो खत्म होगा। देखो यहाँ पे ये दो बटे पांच का मतलब ये हुआ टोटल जमीन पांच था, इसमें दो हिस्से को इन्होंने क्या किया सर हानि पर बेच दिया। हानि को अब लॉस को और माइनस से दिखा दो, बात खत्म। यानी कि पांच में से दो हिस्से को छह परसेंट के हानि पर बेच चुका है, तो सर पांच में से दो पार्ट को बेच दिए, बचा कितना तीन पार्ट। यानी कि अभी जो रिमेनिंग आपको जो बेचना होगा वो तीन पार्ट बेचना होगा पांच में से, और कितने में बेचोगे हम बोले एक्स परसेंट के लाभ पर बेच देंगे। और ओवरऑल बात करें बहादुरों तो ओवरऑल आपको सिर्फ दस परसेंट का लाभ है, तो यहाँ पे प्लस दस आप लिख सकते हो, समझे कि नहीं? खत्म सवाल। इस एक लाइन में सवाल को हम खत्म कर दिए। अब समझिएगा सर ये क्या हो जाएगा, हम बोले कुछ नहीं, ये माइनस बारह होगा, माइनस बारह रहने दो, ये पाँच उधर भेज दूंगा। सर ये क्या हो जाएगा प्लस का थ्री एक्स। आप समझो ये पाँच कॉमन करके दस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो दस गुने पाँच कितना होगा पचास होगा। अब देखिए बहादुर होता क्या आंसर आ गया, ये थ्री एक्स बराबर क्या होगा सर ये दस पचे पचास और ये माइनस बारह बारह उधर जुड़ जाके क्या होगा प्लस, तो सर ये पच पच यहाँ पे ये पचास और माइनस बारह उधर जुड़ेगा प्लस मतलब कितना हो जाएगा बासठ होगा। तो एक्स की अगर हम बात करते हैं बहादुरों तो बासठ बटे कितना होगा तीन, तो क्या हो जाएगा सर ये बीस सही क्या हो जाएगा बहादुरों ये दो बटे कितना हो जाएगा तीन। तो जो लाभ हो जाएगा आपको ध्यान रखिएगा ट्वेंटी टू क्या होगा टू बाई थ्री में बेचना पड़ेगा बचे हुए जमीन को, तो हानि के बजाय। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा बी जो राइट आंसर। चलिए तरीके जो बचे हुए हिस्से उसको आपको बीस सही दो बटे क्या है तीन परसेंट लाभ पे बेचना पड़ेगा, ठीक है। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा, आगे मुलाकात करते हैं अगले सवाल के साथ, जो सवाल आपका वेट कर रहा है, एक बहुत ही खूबसूरत सवाल है, आइए बात करते हैं।
ठीक है, देखिए सवाल को, इस सवाल को पढ़ोगे मजा आ जाएगा आपको। इस तरह के सवाल अक्सर आपको मेंस के एग्जाम में देखने को मिल जाती है, जहां पर आपको बैलेंसिंग को ज्यादा तरजीह देनी होगी। बैलेंसिंग आपके इंपॉर्टेंट पार्ट है, इस चीज को आप इग्नोर नहीं कर सकते हो, ध्यान रखिएगा। और आपके एसआई मेंस में मैथमेटिक्स का बहुत बड़ा रोल है यहाँ पे, और अच्छे से पढ़ना क्योंकि 200 मार्क्स बहुत होता है, और यही वो पेपर है जहां पे 200 में से 180, 195 बच्चे ने स्कोर करेगा, इजीली करेगा, हंस खेल कर करेगा। पढ़ने वाले बच्चे रहेगा तो एक सौ पंचानवे ठोक करके आएगा, मैं बता दूं। तो ऐसा ही एक बहुत आसान एग्जाम होगा ये, और ऐसा जो भी एग्जाम जो है, लेकिन ये मैथ्स का जो सेक्शन है एप्टीट्यूड वाला, वो काफ़ी स्कोरिंग रहेगा, इस पर आपको नज़र क्या होगा बनाए रखना पड़ेगा। चलिए एक सवाल आपको पढ़ाता हूँ, बड़ा खूबसूरत है। बोला कि एक ग्रामीण वाले व्यक्ति ने एक बकरी और एक भेड़ को एक साथ खरीदा, एक साथ जो है चौदह हजार दो सौ पचास रुपये में खरीदा है, यानी कि दोनों का कॉस्ट प्राइस का सम है, दोनों का कॉस्ट प्राइस का क्या बात सम है। देखने सवाल को हम कैसे बनाएंगे, खत्म करेंगे सेकेंडों में। भेड़ को 10% के लाभ पर तथा बकरी को 20% के हानि पर बेचा, अरे दोनों को समान मूल्य पर बेचा। यहाँ पर एक ही बात याद रखिएगा कि यहाँ पर इस क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस क्या दोनों का सेम है। आपको बस इतना सा समझना होगा कि यहाँ पे सेलिंग प्राइस बहादुरों क्या सेम है, इतना सा आपको समझना होगा, इससे आप कुछ नहीं समझे। सेलिंग प्राइस क्या होगा बहादुरों, बिल्कुल सेम है, इतना समझना है, ठीक है। तो बोला कि बताइएगा सस्ते वाले जो भी हैं, सस्ते जो भी होंगे उसका सस्ते वाले भेड़ या बकरी सस्ता क्या मुझे नहीं पता, बट जो सस्ता होगा उसका कीमत कितना होगा। हम बोले देख लो, कुछ नहीं करना, खत्म सवाल है। पहले क्या होगा, पहले किसको दस परसेंट हानि पर बेचा इन्होंने? अरे सर ये जो सीप है ना, सीप, हम बोले हाँ, तो सीप को उन्होंने क्या किया, दस परसेंट के लाभ पर बेचा है। कितना, दस परसेंट लाभ। बेटा दस परसेंट लाभ का मतलब समझ रहे हो? हम बोले हाँ सर एक बटे दस, और नीचे वाले हमेशा कॉस्ट प्राइस मानते हैं, बात तुम्हें पता होनी चाहिए। हम बोले हाँ ये बात तो पता है। अब समझो क्या करने वाले हम, देखो यहाँ पे सर यहाँ पे बताओ मुझे कॉस्ट प्राइस, हम बोले तुरंत बताते, देखते रहो देखते रहो बहादुरों। इसका ये मतलब होगा कि सर सामान को दस में खरीदा और एक रुपया का लाभ, के दस का दस परसेंट एक होता है, ठीक है भाई। तो सर ग्यारह रुपये में क्या किया होगा, बेच दिया होगा। हम बोले हाँ, यानी कि सीप जो है दस रुपये में खरीद के ग्यारह में बेच दिया। अगर हम ये बकरी की बात करते हैं गाइस, है ना, अगर हम गॉड की बात करते हैं तो क्या होगा सर, यहाँ पे लॉस हुआ। हम बोले कितना, बीस परसेंट। अब इतना बता दें बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटे पाँच, नीचे वाले कॉस्ट प्राइस मानेंगे, अगर हानि हुआ तो ऊपर में माइनस लगा दो, मतलब ये पांच रुपया में खरीद करके एक का हानि हो गया, मतलब चार रुपये में बेच दिया। अब मेरा सवाल एक ही है, क्या सेलिंग प्राइस दोनों का सेम है? नहीं है, लेकिन सवाल तो बोला कि हम सेम प्राइस बेचे हैं, तो यही आपको बोलना था कि सेलिंग प्राइस बराबर कर दो, आंसर खट से दौड़े आ जाएगा। सर बराबर कर दे, हम बोले हाँ। बराबर करने के लिए क्या करेंगे, ध्यान सुनो सर, ये चार ग्यारह और चार का क्या होगा, एलसीएम चौवालीस होगा, तो इसको चौवालीस बनाने के लिए इसको चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, और इस चार को चौवालीस बनाने के लिए इसको ग्यारह से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखते रहिएगा कि सवाल सॉल्व हो चुका है। सीपी और एसपी आपको बड़ा आसानी से मिल चुका है। सर ये हो जाएगा कितना, दस चौका कितना चालीस, और ये हो जाएगा कितना चौवालीस, ठीक है। हम बोले बहुत बढ़िया सर, ग्यारह पच्चीस क्या हो जाएगा पचपन, और ये कितना हो जाएगा चौवालीस। मुझे बताइए, बोला सर दोनों वस्तु को है ना एक साथ खरीदा गया कितना में? हम बोले देख भैया जो है सो सीप यानी भेड़ को तुम कितना में खरीदे हो, चालीस रुपये में, और बकरी को पचपन में। अगर दोनों को जोड़ दिया जाए देख लो, तो सर दोनों को हम कितना में खरीदे थे, पंचानवे में। और यही सवाल आपको क्या बोला था बेटा, यहीं पर आपको सवाल ये बोला था नहीं सर हम पंचानवे में नहीं खरीदे, हम कितना में खरीदे, चौदह हज़ार दो सौ में, तो ये पंचानवे का मान सवाल आपको चौदह हज़ार दो सौ पचास दिया हुआ है। इसको जब भाग दोगे तो यहाँ से एक का मान कितना होगा बोलो बहादुरों, सर एक का मान यहाँ पे एक सौ पचास होगा। कितना होगा, एक का मान एक सौ पचास होगा। बोला सर सस्ता क्या है, तो सस्ता किसको खरीदे थे, बक, भेड़ को या बकरी को? तो अरे सर ये तो भेड़ को खरीदे थे, मतलब सस्ता मतलब चालीस वाला मान निकाल दो, चालीस। तो सर एक का मान अगर डेढ़ सौ तो चालीस का मान निकाल देंगे, हम बोले हाँ निकाल देंगे। तो कुछ नहीं करना, डेढ़ सौ गुने चालीस का मतलब पंद्रह चौका कितना होगा, साठ हज़ार, ठीक है, देख सकते हैं आप, ठीक है। तो आसानी से आंसर मार सकते थे बहादुरों, कोई बहुत बड़ी बात नहीं था यहाँ पे, ठीक है। चलिए पंद्रह चौका साठ पे डबल जीरो, तो ऑप्शन नंबर कहाँ पे आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी जो राइट आंसर, ठीक। चलो क्या करना था भूल गए क्या? नहीं, सेलिंग प्राइस को बराबर करना। इससे बेहतरीन खूबसूरत मेथड आपको नहीं मिलेगा। अगर आपको फ्रैक्शन अगर देखना है तो परसेंटेज का आप वीडियो यूट्यूब पर जाकर देख सकते हैं। आप गूगल में भी कर सकते हैं, मिथुन सर आप सर्च करना गूगल पे, गूगल में मिल जाऊंगा, सिर्फ यूट्यूब पे नहीं। कोई दिक्कत जाए तो गूगल में जाके सर्च करना सर, है ना, मिथुन सर इतना सर्च करना तो मैं मिल जाऊंगा, वहां पे मेरी तमाम वीडियो आपको मिल जाएंगे और आप पढ़ सकते हो। आइए अगला एक और खूबसूरत सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है और उम्मीद करते हैं कि गाइस ये बहुत ही खूबसूरत लाजवाब सवाल है। एक सवाल मैं आपको होमवर्क के लिए भी दूंगा, क्योंकि सिर्फ मेहनत मुझसे मत कराओ, मेहनत आपको भी करनी चाहिए बहादुरों। आइए देखते हैं क्या है सवाल। इतना बोला कि एक निर्माता ने अपनी वस्तु को एक थोक विक्रेता को दिया दस परसेंट के लाभ पर बेच दिया। होता क्या है कि कोई अगर सामान को मैन्युफैक्चर अगर किया जाता है तो डायरेक्ट वो हम तक नहीं मिलता है। कोई कंपनी जो मैन्युफैक्चर करता है वो जाकर के एक पीस नहीं दे देगा कि भैया एक पीस दो निकाल के दे दो, नहीं, वो होलसेलर को देगा। होलसेलर से लाकर रिटेलर अपना दुकान जो है सो गली गली मोहल्ले में जो खोलते हैं उसको रिटेलर बोलते हैं, और हम लोग जाकर के उससे खरीदते हैं, समझे कि नहीं। तो कोई भी सामान मैन्युफैक्चर होकर हम तो डायरेक्ट नहीं पहुंच पाता है, तो उसी पर एक सवाल फ्रेम किया गया। देखिए मैन्युफैक्चरर ने क्या किया, एक वस्तु को दस परसेंट कमा करके होलसेलर को बेच दिया, लाभ कमा करके। अब होलसेलर ने क्या किया बेटा, क्यों किसको बेचा सर, उन्होंने शॉपकीपर को, दुकानदार को नहीं बेच दिया, नहीं रिटेलर को बीस परसेंट के लाभ कमा करके। अब दुकानदार ने कस्टमर को छप्पन हज़ार एक सौ पे बेचा, लेकिन उसको उस केस में पंद्रह परसेंट का क्या हो गया, हानि हो गया। तो इस सामान को मैन्युफैक्चर किया कितना में था। कई तरीके परसेंटेज बना लो, लेकिन हम चाहते हैं कि तुम सक्सेसिव सो सक्सेसिव इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट लगाओ, जल्दी बनेगा सवाल। हम बोले कैसे, हम बोले बता रहे हैं। मान लेते हैं कि जो है सो मैन्युफैक्चरर का इसका पार्टी का ये कितना रहा होगा प्राइस, पी रुपया रहा होगा, लेकिन जब तुम दस परसेंट के लाभ पर होलसेलर को दिया, मतलब तुम क्या क्या एक सौ दस बटे सौ बेच दिया होगा। हम बोले हाँ। अब ये होलसेलर जो है सो क्या शॉपकीपर को कितना बेचा है, बीस परसेंट के लाभ पर। बीस परसेंट का लाभ का मतलब बात करो एक सौ बीस बटे कितना हो जाएगा बोलो सर, ये हो जाएगा हमारा कितना हो जाएगा एक सौ। अब जो है सो ये इन्होंने हमें जो दिया वो पंद्रह परसेंट के हानि पर दे दिया। पंद्रह परसेंट हानि का मतलब पचासी बटे कितना होता सौ, और फाइनली हमको सामान मिल गया, कितना मिला तो बोला सर इसी का मान वो छप्पन हज़ार एक सौ रुपया बोल रहा है। और पी का मान याद देखो कितना आसानी से पता चल जाने वाला है। चले सर डबल जीरो से डबल जीरो कटा दो, दस बटे ग्यारह, ये कटा दो कितना छः बटे कितना हो जाएगा बहादुर पाँच, ठीक।
पाँच से करा दो इसको सत्रह बार में, ठीक है, रहने दो, नहीं सौ रहने दो। अब होगा क्या बताऊं, हम बोले क्या ग्यारह से करा दो, हम बोले क्या ग्यारह से करेगा पाँच बार में, ग्यारह का ग्यारह है ना इक्यावन, तो सत्रह से करा दो सर तीन बार में, तीन सौ बार में, सत्रह इक्यावन, छः से करा दो सर कितना बार में, सर पचास बार में, खत्म। अब तो कुछ खास बच नहीं रहा है, तो यहाँ पे डबल जीरो चिपका देना, आपको आंसर सीधा सीधा नहीं जाएगा, ठीक है। बोले ठीक है आ जाओ। तो सर ये जो प्रॉफिट होगा ना, देखो यहाँ पे ये ये होगा कैसे, ये सॉरी प्राइस जो होगा, तो पचास पर क्या करेंगे बाद में देख लो बराबर से, पचास पर कोई जो जीरो चुप रहा गया, कोई जीरो छूट तो नहीं रहा, नहीं सर कोई जीरो नहीं छूट रहा है। अच्छा हाँ एक जीरो इसका देखो यहाँ पे है ना, वही बोला ना, ये दस जाके गुना हो जाएगा, तो पचास पर फिर सर तीन जीरो चिपका देना, तो ये तुम्हारा क्या हो जाएगा प्राइस, मतलब मैन्युफैक्चरिंग प्राइस का बाद पचास हज़ार था, हम तक आते आते देख रहे हो सर कितना हो गया, छप्पन हज़ार एक सौ का होगा। तो बड़ा खूबसूरत तरीका था इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट का, जल्दी आंसर आ जाता। तो आप ऑप्शन नंबर देख सकते हैं कहाँ पे, option number A is your right answer. चलिए एक और सवाल आपके स्क्रीन पे आएगा, देखते हैं सवाल आखिर है क्या। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये अभी के टाइम में मेंस के लिए बहुत ही ट्रेंडिंग सवाल है बहादुर। इसको मैं कई तरीके से बना सकता हूं, मैं आपको दो तरीके समझाता हूं। अगर आपको दस सेकंड में खत्म करना तब भी खत्म कर सकते हो, मैं आइए आपको समझा के दिखाता हूं कैसे करोगे। पहले बोला कि एक डीलर है, उन्होंने क्या किया, कैश डिस्काउंट बीस परसेंट का दिया, उसके बावजूद बीस परसेंट का लाभ कमाया। हाँ वो क्या बोले, अगर किसी क्वेश्चन में बहादुरों डिस्काउंट और प्रॉफिट परसेंट एक साथ दिखे तो आपको ये बात भूलना नहीं चाहिए था कि कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस का सर अपने जो है सो रामवान जो है सो ब्रह्मास्त्र को लिख के दिया है कि हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट और ये हो जाएगा हंड्रेड प्लस का बहादुरों क्या प्रॉफिट परसेंट। अब समझो डिस्काउंट बीस है तो क्या हो जाएगा अस्सी हो जाएगा, और ये लाभ अगर बीस है तो सौ में बीस जोड़ देंगे एक सौ बीस होने वाला है। अब यहां पर देखना, बोला सर ये आठ आर्टिकल को छह के रेट से बेचा है, मतलब क्या समझे यहाँ पे कुछ, मार्केट में वो उसका मार्क प्राइस जो है सो आठ है, लेकिन उसको छः है ना, छः के प्राइस मतलब छः का पैसा लेकर के दिया है, समझे कि नहीं, ऐसे समझ लो आठ रुपया मार्केट प्राइस है, छः रुपया वो दे दिया है, ऐसा समझ के चलो आठ बटे आठ आर्टिकल को छः के रेट में दे दिया है, ये समझ लेना, ठीक है। हम बोले अच्छा, तो यहाँ पर आप बोल सकते हो सर जो आठ होगा ये तो मार्क प्राइस होगा, हम बोले हाँ ठीक है, तो ये मार्क प्राइस यहाँ से कितना हो जाएगा, आप बोलोगे सर ये तो आठ होगा, और सेल कितना हम किया बेटा छः में, मतलब कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस कितना होगा छः। अगर किसी बच्चे जल्दी करना हो तो एक लाइन कर लेना, मार्क प्राइस को मार्क प्राइस से भाग मत देना, तो मन नहीं दोगे तो यहां दे दोगे, हम बोले हाँ। और अब सेलिंग प्राइस को क्या करोगे, जब मार्क प्राइस से मार्क प्राइस में भाग नहीं दिए तो उल्टा कर देना, मार्क प्राइस को उठा करके इसमें भाग दे देना और जो सेलिंग प्राइस बचेगा उसको इसमें भाग दे देना, आंसर देखो एक लाइन में आ जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा कितना दस और ये सीधा सीधा कितना हो जाएगा बीस। मतलब बोल सकते हो सवाल ऐसा कितना बढ़ा करके चिपकाया है, हम बोले अरे भैया दस का सामान सीधे तुम बीस में चिपका दिए हो तो कितना परसेंट बढ़ा के चिपका दिए हो, देखो ना सर सीधा सीधा दस का सामान बीस में, मतलब दस बढ़ा दिए किस पे, दस पे, गुने क्या कर देंगे सौ, तो आप बोल सकते हो सर सौ परसेंट बढ़ा करके चिपका दिए। ये सर तरीका था। एक तरीका और बता रहा हूँ, घबराना मत, ठीक है, ये तरीका हो गया। अब एक और तरीका बताता हूँ कि सीधा सीधा जब मान लो कि ये बच्चा इसको कोई नहीं करना चाहेगा, एक लाइन ये याद नहीं रखना चाहता है कि मार्क प्राइस को मार्क प्राइस में भाग नहीं देना है, तो किस में दोगे, कॉस्ट प्राइस में दोगे, और एक बच्चे का सेलिंग प्राइस को क्या कर देना, मार्क प्राइस में भाग दे देना। अगर कोई बच्चा नहीं याद रखना चाहेगा तो कोई दिक्कत नहीं, हम इसको एक बार एक और मेथड से बता रहा हूँ, ठीक है भाई। इसको यहाँ पे मैं हटा दे रहा हूँ।
अब देखिए क्या करना है, आप सीधा एक काम करो कि सेलिंग प्राइस को सेलिंग प्राइस के बराबर करके एक लाइन में खत्म। ये सवाल आसान नहीं है, ये हम बता दूं कि एसएससी सीजीएल में पांच बार आ चुका होगा सवाल, ये अलग अलग एग्जाम में, ठीक है भाई, कई बार आ चुका है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि मुझे पता है कि सवाल आपका कहाँ से उठाने वाला है, मुझे पूरा हंड्रेड परसेंट पता है, ठीक। चलिए अब यहाँ पे बता रहा हूँ सेलिंग प्राइस को सेलिंग प्राइस के बराबर कैसे निकलेगा, तो कॉस्ट प्राइस पे लाभ कैलकुलेट कर दो। सर 20 परसेंट लाभ का मतलब 120 बटे कितना हो जाएगा 100, ये क्या बन गया selling price. Sir selling price एक और निकलेगा कैसे, मार्क प्राइस से वापस आ जाइए, हम बोले हाँ बिल्कुल आ जाएंगे। तो ये जो हमारा मार्क प्राइस है उस पर बीस परसेंट का डिस्काउंट का मतलब अस्सी बटे सौ में बेचा होगा। सर एक डिस्काउंट तो और है, हम बोले क्या सर आठ का सामान को छः में बेच रहे हो मतलब दो का डिस्काउंट है, लेकिन हम एक्चुअली सेलिंग प्राइस निकालने जा रहे थे, सीधा सेलिंग प्राइस के ऊपर रख लो, मतलब आठ के सामान पर दो का छोड़ दिए तो बेचेंगे कितना होगा छः में, किस पर भाई आठ पर, मतलब देखो सेलिंग प्राइस निकल गया कितना छः बटे आठ। तो sir double zero double zero cancel कर दो, ये हो जाएगा कितना दो बार में चालीस से ये कट जाएगा कितना बार में तीन बार में। सर ये दो से कट जाना चाहिए, हम बोले कितना बार में कटेगा बाद सर ये कट जा रहा है कितना चार बार में, सर ये भी कट जाएगा हमारा कितना बार में दो बार में, और यहाँ से पच्चीस एक बटे दो बचेगा। मार्क प्राइस इधर लाओ, तो कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस का अगर हम रेशियो की बात करते हैं तो बाद में एक बटे दो मिला। यानी सीधा सीधा बोल सकते सर एक का सामान था मार्केट में दो रुपये हम चिपका दिए, यानी कितना बढ़ा चिपका दिए आप ही बता दो ना। अरे सर एक रुपया में एक रुपया बढ़ा दिए और इसको गुना क्या करेंगे सौ करेंगे, परसेंटेज चाहिए ना, तो आपको साफ साफ दिख रहा है सर ये हंड्रेड परसेंट जो है सो हम लोग बढ़ा करके चिपकाए, तो ऑप्शन नंबर कौन सा बी। तो दोनों में से जो मेथड अच्छा लगे बना लेना, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको अभी इग्नोर नहीं कर सकते थे। गाइस आइए हम बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर एक और सवाल आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है भाई। अब देखिए मैं चाहता हूँ इस, हाँ यही सवाल है, इसी के साथ होमवर्क में रखा हूँ ना, हाँ रुक जाओ, इसी सवाल को मैं होमवर्क में रखा था, ये सवाल ध्यान रखना, एक सवाल मैं होमवर्क में रखा था ना, ये भी बहुत खूबसूरत सवाल है। हम चाहते हैं कि सारे बच्चे कमेंट करना, क्योंकि मैं वीडियो बना देता हूँ और होमवर्क देता हूँ तो तुम आराम से देख लेते हो, तुम प्रयास ही नहीं करते हो, और मुझे पता है कि इस लेवल के सवाल तुमको मिलने जा नहीं रहा है। अगर हम हर एक वीडियो में एक भी सवाल अगर देंगे कम से कम तो भाई समझ लो एक नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके हो जाएंगे, जो कि आप क्या करोगे मुझसे पूछने के लिए कम से कम आ जाओ ब्रांच, कोई दिक्कत नहीं है। आप मुझे टेलीग्राम पे पूछ लेना, कोई दिक्कत नहीं, कनेक्ट टू टीचर से पूछ लीजिएगा। ऐसा नहीं है कि जो COCO का स्टूडेंट है वही डाउट पूछ सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप कहीं से हैं, किसी अदर कोचिंग पढ़ रहे हैं, छत्तीसगढ़ के अलग अलग कोने से, आप बिल्कुल डाउट पूछ सकते हैं कनेक्ट टू टीचर से, ठीक है भाई। अगर आपको और भी वीडियो चाहिए तो यूट्यूब पर बहुत सारे मेरी वीडियो पड़े होंगे, COCO एसएससी चैनल पर भी मेरी बहुत सारी वीडियोज पड़े हैं, वहां से भी आप देख करके नोट्स बना सकते हो, ठीक है। चलिए तो आप गाइस इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। तो जो जो है एक जो है संभावित क्वेश्चन जो हो सकते थे उसको लेकर के हम एक सेशन को बनाए, और अगला जो है बहुत जल्द आपको अगला पार्ट मिलेगा और अगले टॉपिक पर, ठीक है। तो जो मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि मेंस में आपको इस लेवल के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके जानी चाहिए, और दूसरी बात की स्पीड को मेंटेन करने के लिए मॉक टेस्ट को आप टाइमर के साथ दें। तो गाइस फिर मुलाकात करते हैं बहुत जल्द अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।